Stock BEES में आपका स्वागत है। तो technical analysis की ये तीसरी वीडियो है। पिछले दो वीडियो कैंडल स्टिक पे बनी है, चाहे तो आप जाके देख सकते हैं। तो इस वीडियो में बात करेंगे MACD indicator की। अपने आप में काफ़ी पावरफुल इंडिकेटर होता है ट्रेड लेने के लिए। तो हम इसके फ़ायदे नुकसान सारे देखेंगे, कैसे ट्रेड लिया जाता है, कैसे यूज़ किया जाता है, सब देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Moving average convergence diversion, कुछ नहीं, इसका बस फुल फॉर्म होता है। तो किस किस चीज़ों से MACD बना होता है? MACD line से, signal line से और हिस्टोग्राम से। तो चलिए देखते हैं कैसे इनको कैलकुलेट किया जाता है, जो भी इसका कंपोनेंट है, MACD line, signal line या फिर हिस्टोग्राम। तो MACD line होती है वो 12 पीरियड EMA minus 26 period EMA होती है, और जो signal line होती है 9 period EMA of MACD line. Histogram दोनों के बीच का डिफरेंस को बोल सकते हैं, MACD line minus signal line. कैसे इसमें ट्रेड लिया जाता है और कैसे हम फॉल्स सिग्नल से बच सकते हैं, तो चलिए अब चार्ट्स पे चल के समझते हैं। तो हम आ गए ट्रेडिंग व्यू ऐप में। ये ऐप मैं इसलिए यूज़ करता हूँ कि सबके लिए कॉमन हो जाता है और ये इसमें बहुत बढ़िया बढ़िया फीचर्स भी हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे MACD indicator लगाते हैं। आपको कुछ नहीं, जो यहाँ पे इंडिकेटर्स दिख रहे हैं वहाँ पे आपको जाना है, क्लिक करना है वहाँ पे, और यहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है MACD, तो आपको पहला ऑप्शन ही मिल जाएगा। बस इसको अप्लाई कर देना है और यहाँ पे आपको ऐसी कुछ लाइनें दिखना शुरू हो जाएंगी। तो चलिए देखते हैं MACD काम कैसे करता है। तो जो आपको ये ब्लू वाली लाइन दिख रही है इसको बोलते हैं MACD line, और जो रेड वाली होगी इसको signal line, और जो ये आपको दिख रहे हैं ये सारे हो गए हिस्टोग्राम। तो जब MACD line नीचे में अगर जब काटती है इसको signal line को, तो ये होता है बुलिश क्रॉसओवर। जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, यहाँ पे बुलिश क्रॉसओवर हुआ और जिसके तो शेयर के प्राइसेस ऊपर गए। और जब यहाँ पे MACD line ने ऊपर में काट दिया signal line को और नीचे गया तो प्राइसेस यहाँ से नीचे आ गए। तो ये हो गया बियरिश क्रॉसओवर। हमेशा याद रखना है आपको, जो MACD हो गया वो लैगिंग इंडिकेटर हो गया, लीडिंग बिल्कुल भी नहीं होता। ये आपको बाद में बताता है ट्रेंड चेंज होने के बाद, क्योंकि काम ही करता है मूविंग एवरेजेस में। और जैसे कि आप देख भी सकते हैं जो ये हो MACD होते हैं वो स्ट्रेंथ लाइन होती है, बताती है आपको स्ट्रेंथ कितना है शेयर में। तो जब तक ट्रेंड चेंज नहीं होगा तब तक कैसे बता सकती है कि उसमें स्ट्रेंथ है। और मार्केट गिरता रहेगा तब थोड़ी ना बताएगी कि ये बहुत स्ट्रेंथ है इसमें। जब वो थोड़ा सा मार्केट ऊपर जाने लगी तभी वो आपको सिग्नल देगी हाँ कि अब जो क्रॉसओवर है वो हो सकता है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। और जो हिस्टोग्राम है ना, तो जो MACD की लाइन ऊपर होती है और signal line नीचे होती है, तो आपको हिस्टोग्राम ऊपर बनते दिखेंगे। और ये छोटे बड़े कैसे होते हैं, जितना दोनों के बीच में गैप बढ़ता जाएगा हिस्टोग्राम को बड़े होते दिखेंगे। सेम नीचे के लिए भी होता है, जब MACD line signal line के नीचे होती है तो हिस्टोग्राम आपको नीचे बनते दिखेंगे। और उसमें भी सेम ऐसे ही है, जितना बड़ा गैप होता जाएगा उतने जो हिस्टोग्राम है उसका साइज़ बढ़ता जाएगा।
तो कितना आसान है MACD से ट्रेड लेना और बम्पर मुनाफा बनाना। मगर आपको एक बात का ध्यान रखना है, ऐसा नहीं होता है कि इतना आसान होता है कि इसको ट्रेड लो और आराम से पैसे बनाओ। इसमें भी बहुत बार फॉल्स सिग्नल्स आते रहते हैं। आप इसी चार्ट में देख लीजिए, यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि अब यहाँ पे क्रॉस ओवर हो जाएगा, बुलिश क्रॉस ओवर हो जाएगा, मगर हुआ नहीं, एकदम से धड़ाम से नीचे गिर गया। तो आपको इसे बचना कैसे है? तो आपको साथ में कुछ कन्फर्मेशन भी लेना होता है। जैसे अगर नीचे में अगर क्रॉस ओवर बनता है, बुलिश क्रॉस ओवर बनता है और वो एकदम सपोर्ट लेवल पर है, तो वहाँ से आप खरीद सकते हैं। और रेजिस्टेंस लेवल पर जाके अगर वो ऐसे क्रॉस ओवर बनता है, बुलिश क्रॉस ओवर, तो आपको वहाँ से बचना है, वहाँ से आपको बिल्कुल खरीदारी नहीं करनी है। और कैंडल स्टिक, जैसे आप candle stick pattern समझते हो, नहीं समझते तो वीडियो जाके आप देख सकते हैं, दोनों की वीडियो बनी है, सिंगल कैंडल स्टिक और मल्टीपल कैंडल स्टिक दोनों की वीडियो बना के रखी हुई है। तो आप candle stick pattern को देख के भी आप ट्रेड ले सकते हो। बट सबसे बेस्ट होता है RSI के साथ, उसके साथ अगर कंफर्मेशन मिल गया ना तो ट्रेड फेल होने के बहुत कम चांसेस होते हैं। उसकी भी वीडियो आने वाली है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, कुछ एक दो दिन में आ जाएगी तो आप देख लेना। MACD plus RSI, इससे ज़्यादा अच्छा कॉम्बिनेशन तो कुछ भी नहीं हो सकता technical analysis में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। छोटे से वीडियो में मैंने आपको MACD का पूरा कवर करने की कोशिश की है। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।